चत्यसगर के बिलासपूर में तेज रफतार दो बाइक में आमने सामने से जबर्दस्त टक्कर हो गई इस हाथसे में युवक और उसके जीजा के मौके पर ही मौत हो गई वहीं बहन और दूसरे बाइक सवार युवक गंभीर रूप से खायल है उन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया है घटना मस्तुरी थाना छेतर के ग्राम भिलाई के पास की है युवक अपनी बहन और जीजा के साथ अस्पताल से गाउन लोट रहा था तब ही रास्ते में यह हाथसा हो गया जानकारी के नुसार बता दे सीपत थाना छेतर के ग्राम मुरपार नीवासी सूरज पटेल पिता राम पटेल जिसके उम्रत 43 वर्स है एर मसाही नीवासी अपनी बहन स्यू कुमारी पटेल और बहनोई स्यामलाल पटेल के साथ बाइक से बिलासपुर आया था यहां उसकी बहन स्यू कुमारी का इलाज कराने के बाद दोपहर करीब एक बजे तीरों बाइक में सवार होकर वापस एर मसाही जा रहे थे तब ही यह घटना हुआ बाइक सवार स्यामलाल सुरज पटेल और स्यू कुमारी पटेल अभी ग्राम भिला इस्थित तलाप के पास पहुँचे थे उसी समय सामने से तेजर अफतार बाइक सवार युवक आ रहा था देखते ही देखते अन्यंतरित बाइक सवार युवक ने तेजी और लापरवाही पुर्वक चलाते वे उनके बाइक को टक कर मार दिया इस हाथ से में सुरज पटेल उसकी बहन और बहनोई गंभी रूप से खायल हो गए इस हाथ से के बाद आसपास के लोगों की भीर जुट गई उन्होंनी इस हाथ से की सुचना पुलिस के डायल 112 को दी वहीं घटना की जानकारी मिलते ही स्यामलाल पटेल के परिजन मौके पर पहुँच गए आनन्फानन में सभी को मस्तूरी इस्थित अस्पताल लाया गया और इस घटना में दूसरे बाइक में सवार युवक भी गंभी रूप से घायल हो गया है सुरज की बहन के साथ उसे भी इलाज के लिए बिलासकुर भीजा गया बता दे इधर सुरज पतेल और स्यामलाल पतेल के सौ का पुष्ट माडम कराया जा रहा है